ये भी था कि हाउएवर आपका जो है बुराई करेगा, जबकि यट आपका बड़ाई भी कर सकता था और बुराई भी करता था। ये यट की प्रॉब्लम थी, ग्रामर पावर थी। हाउएवर सिर्फ एक डायरेक्शन लेता है, वो सिर्फ बुराई करता है, एक वाक्य लिखता है उसकी बुराई करता है कि उसका काम भी विरोध करना है, बुराई करना है, कंट्रास्ट करना है। तो हाउएवर का जो वर्क होगा वो है बुराई करना। यट दोनों दिशाओं में चलता है, आल्दो दो के साथ आता है, लेकिन यट और हाउएवर एक गुण में समान है, वो भी बुराई करता है, ये भी बुराई करता है, लेकिन वो अच्छाई भी करता है, ये सिर्फ बुराई करता है। तुम पैसे वाले हो, you are a rich, you are a wicked, लेकिन तुम एक दुष्ट हो, तुम पैसे वाले हो लेकिन तुम दुष्ट हो। पहले अच्छाई कह दी फिर बुराई कर, आएगा बुराई। और हाउएवर अकेला आएगा, हाउएवर के साथ कुछ भी नहीं आएगा, हाउएवर के साथ बट का यूज नहीं होगा। ये अपने आप में पूर्णतः सफिशिएंट कंजक्शन है, इसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। फिर कहते हैं बोथ और एंड, बोथ का मतलब दोनों, एंड का मतलब और, बोथ के बाद हमेशा एंड आएगा। यहाँ पर प्रॉब्लम करवाएगा आपको, चार ऑप्शन देगा वो, बोथ से वाक्य शुरू करेगा, पहला ऑप्शन अलोंग विथ, दूसरा टुगेदर विथ, तीसरा विथ और चौथा एंड। क्वेश्चन कैसे बनेगा मैं अभी बता देता हूँ आपको, क्वेश्चन जो पता है कि कैसे क्वेश्चन करेगा। टेम्पर विथ छेड़ना, सिग्निफिकेंट डॉक्यूमेंट्स महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट्स, तो क्वेश्चन करेगा बोथ और एंड का क्या रोल है। बोथ के बाद हमेशा एंड आएगा। जब दो कर्ता कोई भी काम कर रहे हो, दो कर्ता होने चाहिए, बोथ है Ram and Shyam are drinking coffee, they have both Ram and Shyam have accomplish their task, कुछ भी होगा हमें बाकी कहानी से मतलब नहीं है। बोथ के बाद एंड आएगा, बोथ के बाद एंड आएगा, एंड से पहले बोथ आएगा। और एक कर्ता यदि दो काम में इन्वॉल्व है, दो काम में इन्वॉल्व है, I can speak both English and Hindi, मैं दोनों बोल सकता हूँ इंग्लिश एंड हिंदी, वही कहानी है। यदि एक कर्ता दो जगह इन्वॉल्व है, आइदर और नाइदर नोर, आइदर और वाक्य के लास्ट में, नाइदर नोर वाक्य के लास्ट में, not only but also वाक्य के लास्ट में, और बोथ एंड वाक्य के लास्ट में। चार कंजक्शन को एक ही पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है। उसी का रिवर्स, यदि दो कर्ता एक जगह इन्वॉल्व हो, एक काम में इन्वॉल्व हो किसी भी तरीके से, तो वही कहानी, बोथ एंड से वाक्य शुरुआत, बोथ के बाद एंड आएगा। Not only से वाक्य की शुरुआत बट आल्सो आएगा, आइदर से वाक्य की शुरुआत और आएगा, नाइदर से वाक्य की शुरुआत नोर आएगा। तो ये हमारे कंजक्शन लास्ट पार्ट की एक रिवीजन मैं फिर भी रिवीजन कर देता हूँ ऑनलाइन फ्रेंड्स के लिए। एज एज का प्रयोग समानता बताने के लिए होगा, पहली बात, और एज एज के मध्य पॉजिटिव डिग्री आएगी, कुछ भी आएगी, पॉजिटिव डिग्री का नंबर है, मतलब है टाल, स्मॉल, शॉर्ट, जो फर्स्ट नंबर पे आती है, जिनको आप डिस्कशन में ले रहे हैं। और यहाँ पर बेटर नहीं, बेटर नहीं आएगा, यहाँ पर जो है वर्स नहीं आएगा, यहाँ पर मोर ब्यूटीफुल नहीं आएगा। यदि Marigold is as more beautiful, most beautiful, ये लिखना गलत है, क्योंकि यहाँ पर जो आएगा ब्यूटीफुल आएगा, पॉजिटिव डिग्री आएगी। नोट सो भी यही काम करता है, बस वो असमानता बताता है, ये समानता बताता है, ये डिफरेंस है और कोई डिफरेंस नहीं। एक छोटा सा ब्रैकेट में एज एज के मध्य पॉजिटिव डिग्री आएगी और not so as असमानता बताएगा और पॉजिटिव डिग्री आएगी।
थर्ड नंबर पे आया हाउएवर, ये वाक्य में विरोध दिखाता है, ये यट का भाई है, यट बुराई भलाई दोनों करता है, वो आल्दो दो के साथ आता है। हाउएवर केवल बुराई करता है, अकेला आता है। हाउएवर के साथ आपको बट भरवाने की कोशिश करता है, कोई ना कोई कंफ्यूजन पॉइंट बना देता है वो। हाउएवर अकेला आएगा, अकेला आएगा, और इसके बाद जो है पहला वाक्य पॉजिटिव होगा, दूसरा निगेटिव होगा। तुम जो है you are an intelligent person, how you however you are selfish. तुम इंटेलिजेंट तो हो लेकिन तुम सेल्फिश हो। आप सर एरुडाइट हैं, आप विद्वान तो हैं मगर आप घमंडी हैं। However you are arrogant. यानी पहले वाक्य की बुराई करने का जिम्मा, केवल बुराई करने का जिम्मा या बुराई करने की जो पावर है वो how ever के पास है। यट भी ला सकते थे पर उधर फिर आल्दो लगाना पड़ेगा, उधर दो लगाना, यट अकेला नहीं आता। यट आएगा तो आल्दो और दो के साथ वाक्य को स्टार्टिंग करता हुआ आएगा। How ever आपका अकेला आएगा, उसके साथ कुछ नहीं आएगा, बट वगैरह का यूज नहीं होगा। और फिर आता है बोथ एंड, बोथ के बाद हमेशा एंड आएगा। दो कर्ता एक काम में इन्वॉल्व है तो बोथ से वाक्य शुरू होगा, एंड आएगा। और बोथ के बाद क्वेश्चन कैसे बनाएगा, उसमें बोथ दे देगा और राम के बाद ब्लैंक स्पेस दे देगा और चार वर्ड देगा, along with, together with, with और एंड। तो आपको एंड भरना है, बोथ और एंड का ही जोड़ा होता है। वाक्य को स्टार्टिंग करते एक कर दो कर्ता के साथ कनेक्शन है तो बोथ और एंड से वाक्य शुरू होगा। और यदि हमारा एक कर्ता दो काम में इन्वॉल्व है तो बोथ और एंड से वाक्य का एंड होगा, और दो कर्ता यदि एक काम से है तो बोथ और एंड से हमारा वाक्य शुरू होगा। क्लियर आज की कहानी? चलिए दूसरे तरफ मूव करते हैं। इससे बड़ा भाई बहुत मैथमेटिकल चैप्टर है, बिल्कुल दिमाग में पढ़ते ही क्लियर। और बहुत रिटर्न में तो सबसे ज्यादा काम में आता है, वो रिटर्न में भी हमारे काम आएगा। और हमारा ऑब्जेक्टिव तो है ही है, ऑब्जेक्टिव तो कुछ नहीं है, मैं भी एक बार हमारे रिटर्न की तरफ मूव करना है। ऑब्जेक्टिव तो पंद्रह क्वेश्चन बिल्कुल इजी। डिटर्मिनर्स भी इसको कहते हैं, इसको एडजेक्टिव भी कहते हैं। बिल्कुल मैथमेटिकल है, पढ़ते पढ़ते मैथ्स की तरह समझ में आएगा। और समझना ही है इसको, ये रटे नहीं जा सकते। मैथमेटिक्स है टोटल, इससे भी बड़ी मैथमेटिक्स है ये। यदि शुरुआती है तो वो एडवांस है, यानी मैथ्स की तरह पूरा टॉपिक आएगा। कैसे आपने लिख दिया Jaipur is an imposing city. Imposing का मतलब होता है खूबसूरत, I N G से मतलब नहीं है, खुद एक वर्ड है इम्पोजिंग सिटी। आपने लिख दिया Jaipur is imposing city, Jaipur एक खूबसूरत शहर है, यहाँ पर खूबसूरत को शो करेगा इम्पोजिंग। कुछ भी लिख देंगे अपन तो वहां पर अपनी कैसे आज एक थ्योरी अच्छी क्लियर होगी। आपके हाथ में एक मोबाइल है, अभी बातचीत करते हैं इसको। Ram is a callo doctor, callo doctor dash He is, ही आपका प्रोनाउन हो गया, he is a dishonest person, dishonest person, वो बेईमान भी है, लेकिन मैंने उसको जोड़ा प्रोनाउन के जरिए, इसको जोड़ा नाउन के जरिए। राम एक अनाड़ी डॉक्टर भी है और डिसऑनेस्ट पर्सन भी है, अनाड़ी भी है और डिसऑनेस्ट भी है। इसको क्यों किया ऐसे, अभी बातचीत करते हैं। यहाँ पर देखिए छोटे सेंटेंस लिखे मैंने, बड़े सेंटेंस ही लिखेंगे। यहाँ पर एक चीज नोट करेंगे आप, जयपुर है इम्पोजिंग सिटी, जयपुर एक खूबसूरत शहर है। Ram is a callow doctor, Ram एक अनाड़ी डॉक्टर है। He is a dishonest person, वो एक बेईमान इंसान है। Your house, your house is big, sorry उल्टा लिख दिया, your house is big, आपका मकान बड़ा है। ये आपने क्या लिखा, ये आपने किसकी विशेषता बताई? जो आपके पास नाउन, नाउन किसको कहते हैं? जिस पर आपका कब्जा हो सके, और प्रोनाउन, जो आपने नाउन और प्रोनाउन की विशेषता बताई, विशेषता का मतलब बुराई या अच्छाई कुछ भी, जो शब्द नाउन या प्रोनाउन को विशेषता प्रदान करे वो ग्रामर की लैंग्वेज में एडजेक्टिव कहलाएगा। वो वर्ड आपका अच्छा भी हो सकता है, वो वर्ड आपका बुरा भी हो सकता है, वो ईमानदार भी हो सकता है, वो बेईमान भी हो सकता है। आपने सिटी की विशेषता इम्पोजिंग के जरिए बता दी, खूबसूरत है। डॉक्टर की विशेषता कैलो के जरिए बता दी, अनारी है। पर्सन की विशेषता डिसऑनेस्ट के जरिए बता दी, ही ही प्रोनाउन है तो ही की विशेषता बता रहा है वो। वहां पर राम की विशेषता बता रहा है। राम ग्रामर की लैंग्वेज में प्रॉपर नाउन कहलाता है, ही ग्रामर की लैंग्वेज में सब्जेक्टिव प्रोनाउन कहलाता है। तो विशेषता कैलो डॉक्टर किसके लिए आया? राम के लिए। यहाँ पर डिसऑनेस्ट पर्सन किसके लिए आया? ही के लिए। यदि हम कैलो और डिसऑनेस्ट और इम्पोजिंग नहीं भी लिखते तो हमारा वाक्य बन जाता। ऐसा कोई नहीं कि वाक्य नहीं बनता क्योंकि नाम की जरूरत, लेकिन विशेषता तो बताएंगे। आपके हाथ में एक मोबाइल है, अब इसकी अच्छाइयां बुराइयां बताओ, अच्छा है, बुरा है, महंगा है, सस्ता है, खूबसूरत है, बदसूरत है, छोटा है, बड़ा है, कुछ भी आप जो उसके बारे में बोला आपने, वो आपने इनडायरेक्टली ग्रामर की लैंग्वेज में जो है एडजेक्टिव बता दिया, एडजेक्टिव बता दिया ग्रामर की लैंग्वेज में। और ये भी दो तरीके से होते हैं, एक तो नेचुरल एडजेक्टिव जो कुदरती होते हैं, एक बार की थर्ड फॉर्म में एडजेक्टिव। एडजेक्टिव भी दो तरीके, जैसे मैं कहूँ कि साहब मेरे को गर्म पानी चाहिए, मैंने आपसे कह दिया हॉट वाटर, वाटर आपका नाउन है, हॉट आपका एडजेक्टिव, आपने नेचुरल एडजेक्टिव बता दिया जो नाउन से पहले आते हैं। एक एडजेक्टिव आते हैं वर्ब की थर्ड फॉर्म में, तो इसी को मैं घुमा के बोल देता हूँ मेरे को बॉइल्ड पानी पीना है, बॉइल्ड वाटर, इसी को मैंने घुमा के बोल दिया। एडजेक्टिव ये भी है, एडजेक्टिव ये भी है, लेकिन इसको ग्रामर की भाषा में पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं, पास्ट पार्टिसिपल कहते हैं। लेकिन इसका जो ऐसा नहीं टेंस, इसका कोई रिलेशन टेंस नहीं, इसका नाम ही पास्ट पार्टिसिपल है। वर्ब की थर्ड फॉर्म, वर्ब की थर्ड फॉर्म जब किसी भी वर्ड की नाउन की बुराई अच्छा या नाउन की करेगा, प्रोनाउन भी नहीं आता है, नाउन की या को विशेषता प्रदान करेगा, ये नाउन से पहले आता है जनरली, तो वो वर्ड आपका ग्रामर की लैंग्वेज में एडजेक्टिव कहलाएगा, एडजेक्टिव कहलाएगा। एक तो बोला दो ना बढ़िया वाला काला मार्कर, तो आपका एडजेक्टिव कहलाएगा। जैसे आपने कहा मोबाइल की विशेषता बताया, आपने बोला ये तो टूटा हुआ है, आपने कहा ब्रोकन मोबाइल, ये ब्रोकन आपने क्या बोला, ब्रोकन आपने एडजेक्टिव बोला, लेकिन ग्रामर की थर्ड फॉर्म में ब्रिक ब्लॉक ब्रोकन, ये ब्रोकन मोबाइल क्या है, एडजेक्टिव है, मोबाइल की विशेषता बता रहा है ब्रोकन मोबाइल। किसी को आपने शर्ट दिया, उसने कहा ये शर्ट तो फटा हुआ है, ये नोट तो फटा हुआ है, आपने क्या कह दिया, टॉन शर्ट। अब ये टॉन क्या वर्ब है क्या? नहीं, ये ग्रामर की थर्ड फॉर्म है जो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, तो ये आपका जिसे कहते हैं एडजेक्टिव है। तो एडजेक्टिव दो तरीके से डिस्क्रिमिनेट होंगे, एक नेचुरल एडजेक्टिव, एक आपका बनाया हुआ एडजेक्टिव जो वर्ब की थर्ड फॉर्म में बनकर आएगा। है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म ही है, लेकिन बोलेंगे इसको पास्ट पार्टिसिपल। क्या काम है ये ग्रामर की लैंग्वेज में एडजेक्टिव का ही काम करता है। जैसे मैं कहूँ मेरे को ठंडा पानी चाहिए, कोल्ड वाटर बोला वो भी ठीक है, और मैंने चिल्ड वाटर बोला वो भी ठीक है। चिल होता है ठंडा करना, ईडी लग गया, वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, तो चिल्ड वाटर आपका ठंडा पानी हो गया। जो चिल्ड है वो आपका एडजेक्टिव का काम कर रहा है। यही काम हमको करना है। ब्रोकन, टूटा हुआ, फटा हुआ, कई बार हम यूज करते हैं लेकिन ध्यान नहीं देते कि जो ये वर्ड बोलते हैं ये हमारा किस फॉर्म में आ रहा है। मैंने मैं एक थके हुए यात्री से मिला, I saw a fatigue traveller, a fatigue आपकी वर्ब है, वो थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट हुई और वो गई ट्रेवलर के पास और एडजेक्टिव का रूप धारण कर लिया। तो कुल मिलाकर दो तरीके के एडजेक्टिव बन सकते हैं, एक वो जो नेचुरल एडजेक्टिव है जो नाउन की विशेषता प्रदान करे। नाउन क्या होती है? दुनिया की जिस भी चीज पर आपका कब, कब्जा हो वो शब्द नाउन कहलाता है। मेरा बोर्ड, मेरा मकान, मेरी वाइफ, कुछ भी आपका नाउन कहलाएगा। अब उस नाउन को आप विशेषता प्रदान कर दो, अच्छी विशेषता प्रदान कर दो। मैंने कहा मेरा मोबाइल, मोबाइल को विशेषता प्रदान कर दो। मेरा मकान, मेरा मकान बोल दिया, मकान को विशेषता प्रदान करो। सस्ता है, महंगा है, लंबा है, ऊंचा है, खूबसूरत है, बदसूरत है, कुछ भी कह लीजिए आप, जर्जर है, उस मकान की जो विशेषता आपने बताई वो आपने एडजेक्टिव के जरिए बताई। तो in brief what is the definition of adjective, which word qualify a noun or pronoun known as adjective in the grammar of language. This has two type, one is natural adjective and second is verb uh, V three which is known as past participle, that is uh, verb की थर्ड फॉर्म कहलाएगी। ये हमारे एडजेक्टिव की डेफिनेशन, क्योंकि चैप्टर को समझने से पहले उसकी डेफिनेशन में जाना पड़ता है कि वो डेफिनेशन चाहती क्या है, कितने तरह के रोल आएंगे। और अब मूव करते हैं हम आगे की तरफ। ये कहानी क्लियर।
पहले पॉइंट को एक तरफ रख देना, कंजक्शन को, उसको समरी में मैं भेज ही रहा हूं। समरी होने के बाद उससे एक बार गेम खेलेंगे रफली डिस्कशन के जरिए। अब आती है असली कहानी जहां से क्वेश्चन रोटेशन हो गई। ये तो इसकी डेफिनेशन थी। अब वो कहानी जहां से क्वेश्चन डेवलप करेगा और डेवलप करेगा वो तो उसकी मर्जी है, गलत होगा वो एस्पिरेंट की मर्जी है, क्योंकि इतनी डीप थ्योरी में जो है क्वेश्चन उनके समझ भी नहीं आता कि आता कहाँ से। देख लीजिए आप खुद ही, मैंने क्वेश्चन लिख दिया यहाँ पर, जहां पर गलती होने के चांसेस आप भी करोगे। Each of the students, each of the students are pondering over, pondering over विचार करना, ponder over विचार करना, थिंक का सिमिलर वर्ड है, pondering over विचार करना, मैंने लिख दिया विचार करना, सॉरी यहाँ पर आपको वर्ब भरनी, आर डी मत भरना भी। Each of the students pondering over grave problem, grave problem का मतलब गंभीर समस्या, ग्रेव प्रॉब्लम आपकी गंभीर समस्या, आपको भरनी है वर्ब, और क्या डिफरेंस में वर्ब भरनी है वो आपको देखना है। Each of the students pondering over विचार करना, पॉन्डर और विचार करना, चालू कहानी हुई है ईच से। दूसरा आपने कहा ईच बॉय एंड गर्ल, दूसरा आपने लिख दिया ईच से वाक्य शुरू किया, ईच बॉय, आपने जो बचपन में पढ़ा उसका यूटर्न लेना है आज। ईच बॉय एंड गर्ल, खाली जगह छोड़ दी, वर्ब को लेकर आना है। Each boy and girl eating sumptuous food, party है कोई, वो हमारा ग्रामर का वोकैब का पार्ट है। ईटिंग सम्प्चुअस फूड, देखते हैं आपकी टेंथ की या आ, क्या बोलते हैं सिक्स्थ की ग्रामर क्या कहती है। स्वादिष्ट, कहानी जा रही है ईच के पास, आज जो आपने छठी तक पढ़ा वो कहानी आएगी नहीं, आप चाहो बोले साहब लेकर आऊं तो नहीं ला सकते आप। फिर आपने कहा each of the lawyers, each of the lawyers, खाली जगह आर्ग्यूइंग, आर्ग्यूइंग, फिर खाली जगह केस। प्रत्येक वकील अपने केस को जो है आर्ग्यू कर रहा है। Each of the lawyers arguing his case, देखते हैं क्या कहता है आपका दिमाग, क्या कहती है छठी की ग्रामर, क्या कहती है टेंथ की ग्रामर, क्या आपका प्रोनाउन आएगा, क्या आपकी वर्ब आएगी, आज चेक करते हैं और फिर आते हैं हमारी असली कहानी पर। और कहानी बहुत मैथमेटिकली आपको अभी बता देता हूं। Either of the two two criminals, either of the two criminals confessed, confessed खाली जगह ऑफेंस।
दो क्रिमिनल में से किसी एक ने, ये आइदर और नहीं है ब्रदर्स, ये है आपका आइदर, ये एडजेक्टिव है, इसका उस कंजक्शन से कोई लेना देना नहीं, उसको तो बाय बाय कर दिया, एक बार टाटा कर दिया, बाद में मिलेंगे पेपर में, बाद में मिलेंगे डिस्कशन में, बाद में मिलेंगे रोटेशन में, बाद में मिलेंगे रिवीजन में, अभी तो बाय बाय कर दिया। और आज एक नए गांव की तरफ मूव किया जिसका नाम है एडजेक्टिव, नए गांव की तरफ, नई मंजिल की तरफ अपने मूव किया। Either of two criminals, blank space छोड़ दिया। देखते हैं आपका माइंड क्या कहता है आज की डेट में। एम्बेलिश का मतलब होगा श्रृंगार करना, श्रृंगार करना, एम्बेलिश होगा श्रृंगार करना, सजना संवरना एम्बेलिश कहलाएगा। आपके सामने पांच सेंटेंसेस है और आपको कहा जाता है कि यहाँ पर वर्ब बढ़ रही है। ठीक बीस दिन के बाद ये कहानी आपको पेपर में मिलेगी, डेड सर्टेन मिलेगी, हंड्रेड परसेंट मिलेगी, क्योंकि ग्रामर के वो डायमंड रूल है जिन पर क्वेश्चन सेटर का नजर रहती है, एग्जाम की नजर रहती है। एग्जाम कैसे कवर होता है अभी देखिए, मैथमेटिक्स में ग्राफ बनाएंगे और आपको चार चीजें आज आप बिल्कुल दिमाग में क्लियर कर देंगे। मेरा जो कंसेप्ट है वो मैथमेटिकल है। कल मैं आपको ओनर किलिंग का आज एक पार्ट भेजता हूँ कि ऐसे कैसे लिखेंगे, उसका लिखना नहीं है अभी, लिखना तो प्री के बाद है, लेकिन ऐसे कि हिंदी में कंटेंट कैसे होंगे, इंग्लिश में कंटेंट कैसे होंगे, ओनर किलिंग पार्ट फर्स्ट भेजता हूँ, उसको पढ़ना है सिर्फ आपको दो सेकंड के अंदर, अभी तो कुछ करना ही नहीं है, लेकिन आपके अंदर एक बेस बनाने की ऐसे लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे। आपके सामने पांच सेंटेंस है। Each of the student blank space pondering over grave problem. Grave problem गंभीर समस्या, ग्रेव का मतलब कब्र भी होता है। फ्रॉम क्रेडल टू ग्रेव मैंने आपको एक फ्रेज बताई थी, जन्म से मृत्यु तक, ये ग्रेव का पोस्टमार्टम कर दिया, खत्म कहानी, बैठे बैठे पोस्टमार्टम कर दिया करो। पॉन्डर ओवर विचार करना। Each boy and girl eating sumptuous dinner, प्रत्येक लड़का और लड़की अपना सम्प्चुअस शाही डिनर, लजीज डिनर खा रहा है या खा चुका है या खाता है, अभी वर्ब जो है डिसाइड करेंगे। ईच ऑफ लॉयर्स ईटिंग कर दिया, खा रहा है। Each of lawyers arguing case, either of two criminals confessed offence, each girl embellishing herself, प्रत्येक लड़की जो है खुद का श्रृंगार कर रही है, सजनी संवर रही है। आइए पहले पॉइंट पर आइए। Each of the students pondering over grave problem, बताइए आर आएगा कि इज आएगा? इज आएगा, क्यों आएगा? ईच के कारण। यहाँ पर लोग इसको देखते हैं, ये कहानी यहाँ पर करोबरेट नहीं होती है। स्टूडेंट का वर्ब से कोई लेना देना नहीं है, स्टूडेंट्स को वर्ब बुलाने की पावर नहीं है आज, इसको पावर खत्म, इसकी इसकी पावर ही खत्म। यहाँ पर पावर जाएगी ईच के पास। यदि ये सेंटेंस यहाँ से शुरू होता तो हम छठी क्लास में वापस चले जाते। छठी क्लास में नहीं जाना है हमको, ऑफिसर रैंक में जाना है, हमको उस नॉलेज के पास जाना है जिसको नॉलेज कहते हैं। ईच ने सारी कहानी चेंज कर दी। Each of the student is pondering over grave problem, has आ सकता है, वाज आ सकता है, बी फाइव आ सकता है, हैज बीन आ सकता है, लेकिन वर नहीं आएगा, आर नहीं आएगा, क्योंकि ईच पावर आज अपने हाथ में ले ली।
आज ग्रामर की पावर किसके पास है? ईच के पास। ईच बॉय एंड गर्ल, पचास चीजें और जोड़ दो आप, each boy girl woman man, कुछ भी, इंडियन, कुछ भी, हजारों चीजें जोड़ो, लेकिन ये कहता है मेरे होते हुए प्लूरल वर्ब नहीं आए। जब तक हम जिंदा है तब तक प्लूरल वर्ब एंटर नहीं कर सकते। यहाँ तो आपको चाहे कि आर लगाएं, ईच को हटा दो। ये तो छठी क्लास का रूल है ही ना, इसमें तो कौन सा एहसान है। बॉय एंड गर्ल are, वो तो बचपन में छठी क्लास का आपका भाई ब्रदर कोई भी भरेगा, हम भी भरेंगे। तो what is the difference between he us and them? Nothing difference. हमें ऑफिसर बनना तो दिमाग में ऑफिसर क्रिएट करना पड़ेगा। ऑफिसर इधर से पैदा होता है, किताबों में ऑफिसर पैदा नहीं होते। Each boy and girl is eating sumptuous feast, यहाँ पर इज आएगा क्योंकि ईच ने पावर अपने हाथ में ले रखी है, पूरा कंट्रोल अपने हाथ में है, वो ड्राइवर सीट पर है, ईच आपका ड्राइवर सीट पर है। आज boy and girl driver seat पर नहीं है। कंट्रोलिंग पावर ग्रामर की बॉय एंड गर्ल से छीन कर हमने किसको दे दी? ईच को दे दी। Each of the lawyers, lawyers में से प्रत्येक आर्ग्यू कर रहा है, are arguing, are arguing case, अपने अपने केस को कर रहा है। तो यहाँ पर केस से पहले क्या आएगा? हर वकील अपने अपने केस को आर्ग्यू कर रहा है, कर ही रहा है। अभी हाई कोर्ट में चले जाइए, सेशन में चले जाइए, कोई कोर्ट नंबर छह में है, सात में, हर वकील अपना अपना केस आर्ग्यू कर रहा है। तो each of the lawyers are arguing their case, सही है। दियर होता तो मैं ये क्वेश्चन लिखता ही नहीं। ये तो कॉमन ग्रामर है जो मैंने कहा था छठी क्लास बारहवीं क्लास में पढ़ी। ग्रामर एक जबरदस्त यू टर्न लेती है यहाँ पर, और यहाँ पर थोड़ी सी ग्रामर बायस भी हो रही है। मेल डोमिनेटेड सोसाइटी को प्रधानता देते हुए, पुरुष प्रधान समाज को प्रधानता देते हुए दियर को नमस्कार करती है, और यहाँ पर ये अजीब सा प्रोनाउन लेकर आती है, जबकि लॉयर में फीमेल शामिल है, सबको पता है, लेकिन दिख रही है क्या कि फीमेल लॉयर से फीमेल शामिल है? सबको पता है, हमको भी पता है, इस बाकी को भी पता है, लेकिन क्या नजर आ रही है? क्यों नजर आ रही है? क्योंकि ईच एवरी की दियर से कट्टर दुश्मनी है। वो कहता है अपने को बुलाना है तो प्लूरल वर्ब वो दियर को कभी मत बुलाना। तो यहाँ पर भी ग्रामर क्या बोलूं, हर लिखूं, हर लिखूं तो आदमी नाराज, बोले यार ये क्या हुआ, हमारे लिए हर। तो यहाँ पर ग्रामर थोड़ा सा क्या करती है, ट्रिक खेलती है, और मेल डोमिनेटेड सोसाइटी को प्रधानता देते हुए वो हिस को यूज करती है, उसकी मजबूरी है। और, और फीमेल नाराज तो होगी लेकिन बर्दाश्त कर लेती है ग्रामर, क्योंकि वो क्या नहीं लिख सकती, वो दियर नहीं लिख सकती।
आर नहीं आएगा, इज ही आएगा ना, आर कहाँ आएगा, इज आएगा, ये तो इज आएगा। Is arguing his case, each of the lawyers is arguing के देखिए is is और वहां पे भी यू टर्न, वही सेम कहानी यहाँ पर। Either of two criminals has, यहाँ पर हैज आएगा, और यहाँ पर भी इसको भी भाई साहब को दियर से कट्टर दुश्मनी है क्योंकि इनका पड़ोसी है, इनका जस्ट पड़ोसी है, थोड़ा असर तो आएगा ना, थोड़ा असर तो आएगा ना। Each of the lawyers is arguing his case. अब इसका एक ग्राफ छोटा सा और कहानी यहाँ खत्म। Either of two criminals has confessed his offence, either की जगह नाइदर भी लिख सकते थे। दो क्रिमिनल में किसी एक ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है, हैज his, या नाइदर भी कर दो, इसी का भाई है, ये वो वाला नाइदर नहीं है, ये अलग है। दो में से किसी ने भी, अभी किसी ने भी अपना जुर्म कबूल नहीं किया है। है जा सकता है, इज आ सकता है, आपका कोई भी वर्क जो तो इसके अकॉर्डिंग आएगी, आपका वाज आ सकता है, आपका we we five आ सकता है, जो भी आएगा आपके वर्क की सिंगुलर फॉर्म आएगी और हिज आएगी। और ईच गर्ल, प्रत्येक लड़की, ऑफ को हटा दिया, एक परिवर्तन नजर आया होगा। जब ऑफ को लगा रखा था तो नाउन आपकी प्लूरल थी, और जब ऑफ को हटा दिया तो नाउन आपकी ऑटो, नाउन पे असर आया यहाँ पर, और कहीं नहीं आया, केवल नाउन पे असर आया है। ऑफ लगाने से नाउन प्लूरल हुई है, ऑफ को हटाने से नाउन सिंगुलर हुई है। ये कहानी में फर्क आया है और कोई कहानी में फर्क नहीं है, वही कहानी चल रही है जब तक चल रही थी। इज कर लो, और टाइम होगा तो आगे हैज भी जोड़ देना, नहीं तो इज आएगा ही आएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये आपके चार क्वेश्चंस लगभग लगभग सात क्वेश्चंस बनाने की औकात रखते हैं। ये चार पॉइंट, सॉरी not question, ये चार पॉइंट, ईच एवरी, एवरी सीगा भाई है, ईच एवरी आइदर और नाइदर लगभग लगभग सात क्वेश्चंस बनाने की औकात रखते हैं, सबसे पहली बात। और दूसरी बात ये कि यदि इनमें से क्वेश्चन उछल गया तो क्वेश्चन गलत होने की संभावना बहुत शानदार होती है, बहुत गजब होती है। हमें वो क्वेश्चन ढूंढने जिनमें लोग अटकेंगे कि यहाँ पर क्वेश्चन बहुत इजी तो है यार, each boy and girl are, इसमें कौन सा तीर मार दिया। Each of the lawyers are arguing their case, सही तो है मेरा क्वेश्चन बिल्कुल सही है ना, जीतेगा और वो, लेकिन उससे पहले आपको ग्रामर के पास जाके पूछना कि मैडम तेरी कैपेसिटी क्या है, औकात क्या है, वो ग्रामर आपको बताएगी डायरेक्शन ये लेना, नहीं तो इतनी मोटी ग्रामर की बुक बनाने की रिक्वायरमेंट ही कहाँ थी। यदि रूल है तो उनको फॉलो करना हमारा धर्म है, हमारा <clears throat> कर्म है, हमारा <clears throat> ethics है। तो आइए इसका क्लियर पॉइंट is clear, एकदम एग्जांपल्स क्लियर। आ जाइए ग्राफ के दीजिए, हम तो मैथमेटिक्स में मजा आता है, मैथमेटिक्स में ग्राफ।
यदि किसी भी कहानी में आपको ये कहानी नजर आ जाए तो कहीं भी नहीं जाना है। किसी भी कहानी में आपको ये सब चीजें नजर आ जाए तो आपको एक छोटा सा ग्राफ फॉलो करना है, इस ग्राफ को फॉलो करना है, उसके अलावा आपको कुछ फॉलो नहीं करना है। कीवर्ड क्या कहता है उसके अकॉर्डिंग आपको अपना डिसीजन लेना है। आपका कीवर्ड क्या है उसके अकॉर्डिंग आपको अपना डिसाइड करना है। इस ग्राफ को देखना है और कुछ नहीं देखना। किसी भी सेंटेंस में ईच आ जाए, प्रत्येक ईच ही देता है ज्यादा नहीं, ज्यादातर। एवरी आ जाए, एवरी इसी का भाई है प्रत्येक। यहां पर आइदर आ जाए, जिसका आइदर और से कोई लेना देना नहीं है, यहां पर नाइदर आ जाए, दो में से कोई एक आइदर आ जाए नाइदर आ जाए, तो आपको याद रखना है दोस्तों, सबसे पहले सबसे इंपॉर्टेंट चीज इस ग्राफ में जो आपको देखने के लिए है वो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि each every either neither, each every either neither की ये वर्ड बार बार याद कर लेना, प्लूरल वर्ब और दियर से कट्टर दुश्मनी होती है, ये चीज दिमाग में प्रिंट कर लेना। ईच एवरी, ये क्रॉस मैंने जानबूझ के लगाया है, इस वर्ड को भी मैं जानबूझ के बोल रहा हूं। ईच एवरी आइदर नाइदर की प्लूरल वर्ब से कट्टर दुश्मनी होती है। इस वाक्य में कुछ भी रह सकता है लेकिन प्लूरल वर्ब और दियर कभी भी नहीं आएगा, प्लूरल वर्ब और दियर कभी भी नहीं आएगा। दूसरा तो सर क्या आएगा, हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी, हमेशा, ये वर्ड जरूर लिखना, हमेशा हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी, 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 क्योंकि आपने पहले ही कह दिया प्लूरल वर्ब और दियर से कट्टर दुश्मनी होती है। ये वर्ड को याद रखना, ये याद रखना क्या आएगा वो तो फिर भी याद आ जाता है, क्या नहीं आएगा that is more important. Pronoun की क्या चाल है, कभी भी प्रोनाउन दियर तो आएगा नहीं, हिज आ आता है, हिज आता है, हर आ सकता है। कब? जब वो केवल लड़की के बारे में बोले, फीमेल कर दे वहां पर, गर्ल्स कर दे वहां पर, हर आ सकता है। चारों की एक कहानी, चारों की एक कहानी है। प्रोनाउन his आता है, हर आ सकता है। जैसे मैं ईच ऑफ the girls कर दूं तो आगे वो हर ही लेगा, क्योंकि गर्ल्स के साथ तो हिज नहीं आएगा ना। हाँ, ईच ऑफ स्टूडेंट्स कर दूं, सिटीजन कर दूं, लॉयर्स कर दूं, डॉक्टर्स कर दूं, तब वो हिज पर ही घूमेगा। आपने प्रोनाउन की कहानी को क्लियर कर लिया, आपने वर्ब की कहानी को क्लियर कर लिया, और लास्ट कहानी जो यहाँ पर पैदा होती है वो पैदा होती है आपकी कि प्रोनाउन सॉरी नाउन कैसी होगी और क्या ट्रीटमेंट देंगे, नाउन कैसी होगी और क्या ट्रीटमेंट देंगे। तो ईच और एवरी के साथ कहानी नाउन की अलग है और उनकी अलग है। ईच और एवरी के साथ यदि ऑफ का प्रयोग कर रखा है आपने तो प्लूरल नाउन आएगी, और ऑफ का प्रयोग नहीं कर रहा, डायरेक्ट यूज कर रहे हैं तो सिंगुलर नाउन आएगी।
वर्ब पे कोई असर नहीं पड़ेगा, प्रोनाउन पे कोई असर नहीं पड़ेगा, वो तो यही रहेंगे, उधर गेम खेलते रहो। और आइदर और नाइदर के साथ जो है ऑफ आएगा, हमेशा हमेशा ऑफ आएगा। उसके बाद निन्यानवे परसेंट टू आएगा या देम आएगा। बस कहानी क्लियर। इस कहानी को इंपॉर्टेंट कर लो, ये ग्राफ दिमाग में प्रिंट कर लो। आइदर, ये चार भाई एक साथ ही आएंगे, जब भी आएंगे चार भाई एक साथ आएंगे। ईच एवरी आइदर और नाइदर, ईच एवरी। हाँ लास्ट वाले में है आइदर और नाइदर के साथ हमेशा ऑफ आएगा, उसमें तो आए ना आए आपकी मर्जी है। ऑफ के बाद हमेशा टू आएगा या फिर देम आएगा, थ्री नहीं आएगा। थ्री यदि आ गया तो कहानी को फिर कहीं और जाना पड़ेगा, वो आदमी ले रहे, वो आगे जाएगा। यदि ऑफ के बाद थ्री आ गया, फोर आ गया, फाइव आ गया, टेन आ गया तो आइदर और नाइदर आएगा ही नहीं, फिर आइदर और नाइदर को जाना पड़ेगा। हाँ पूछो कौन सा? यदि ऑफ आ गया, ईच और एवरी के साथ ऑफ आ गया तो प्लूरल नाउन आएगी, और ऑफ नहीं आया, ऑफ को काट दिया तो सिंगुलर नाउन आएगी। क्या वर्ब और प्रोनाउन पे असर पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। वर्ब और प्रोनाउन पे कोई असर नहीं पड़ेगा। ये सबसे इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है, ऑनलाइन ऑफलाइन सब सुन लेना आप। इसके बाद प्लूरल वर्ब आएगी, प्लूरल वर्ब नहीं आएगी, कट्टर दुश्मनी है। तो यहां पर आपका <coughs> चारों को एक साथ पढ़ेंगे आप। ईच एवरी आइदर और नाइदर जो है एडजेक्टिव में रहते हैं, एडजेक्टिव हैं, और ये प्लूरल वर्ब और दियर से कट्टर दुश्मनी रखते हैं, तो वर्ब हमेशा सिंगुलर आएगी। जब तक क्लियर कट लड़की या फीमेल का मेंशन ना हो तब तक हिज आएगा, और क्लियर कट वो वाक्य लड़की को ही डेडिकेट कर दे तो वहां पर हर आएगा। और पता नहीं चल रहा वाक्य से कि लड़का है कि लड़की की, दोनों इंक्लूड हैं, सिटीजन हो गया, लॉयर हो गया, डॉक्टर हो गया, तो वहां पर आपका हिज ही आएगा। और नाउन के क्या चाल है, यदि ईच और एवरी के साथ वो ऑफ को यूज करता है, इसी पे क्वेश्चन इसी पे आता है, इस पे नहीं आता। ईच और एवरी के साथ वो ऑफ को यूज करता है तो प्लूरल नाउन आएगी। Each of the girls, each of the boys, each of the students, each of the teachers, every of the teachers, कुछ भी। आइदर के बाद और नाइदर के बाद थोड़ा नाउन में डिस्क्रिमिनेशन है, ये हमेशा ऑफ लेता है, ये ले भी सकता है, नहीं भी ले सकता। इसके बाद हमेशा टू आएगा या फिर देम आएगा, either of them, neither of them, लेकिन क्वेश्चन हमेशा टू पर आता है। थ्री को कर देगा तो फिर आइदर और नाइदर नोर को यहाँ से जाना पड़ेगा। थ्री यहाँ से लिया उसने तो आइदर और नाइदर को यहाँ से विदा देना पड़ेगा, फिर कुछ और आएगा, क्या आएगा वो आज का डिस्कशन नहीं है। Graph clear?
कौन से वाला? आइदर और नाइदर का मतलब होगा दो में से कोई एक। जैसे मैं कहूं दो स्टूडेंट में से कोई एक जो है आ, क्लास ले रहा है, तो either of the two students is giving his class, और दोनों में से कोई सा भी नहीं ले रहा तो neither of the two students is giving his class. Each every either neither की प्लूरल वर्ब और दियर से कट्टर दुश्मनी होती है, पहला पॉइंट। चारों के साथ सिंगुलर वर्ब आएगी, दूसरा पॉइंट। चारों के साथ जब तक फीमेल वहां पर केवल फीमेल केवल फीमेल ना मौजूद हो तब तक हिज आएगा। क्लियर कट वाक्य कहता है फीमेल का ही सेंटेंस है तब हर आएगा। नाउन क्या कहती है? नाउन में थोड़ा सा डिफरेंस, क्योंकि ये रूल तो यहाँ चारों एक जैसे। ईच और एवरी के बाद यदि प्लूरल नाउन का संदर्भ है, यदि ऑफ आ गया तो प्लूरल नाउन का ही संदर्भ आएगा, प्लूरल नाउन ही आएगी। और यदि वहां पर सीधा सीधा यूज कर रहा है, ऑफ को नहीं लगाया तो सिंगुलर नाउन। लेकिन यहाँ पर कहानी कुछ भी हो उधर कोई असर नहीं आएगा, कोई भी असर नहीं आएगा। और आइदर और नाइदर के साथ हमेशा ऑफ आएगा, ऑफ आएगा, ऑफ आएगा, उसके बाद या तो टू या देम आएगा, to ninety nine percent them कभी कभार। वर्ब कैसी, उसके बाद सिंगुलर वर्ब, उसके बाद हिज या हर। क्लियर? आइदर नाइदर, उसके बाद ऑफ, उसके बाद टू, उसके बाद आपका सिंगुलर वर्ब, उसके बाद हिज या her. Each every of plural noun singular verb his या हर। ईच और every singular noun singular verb his या हर। बताइए फ्रेंड, ग्राफ क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हो गया बिल्कुल क्लियर। ईच और एवरी की कहानी क्लियर, एकदम एकदम क्लियर। चलिए चलते हैं अब नेक्स्ट की तरफ, प्रैक्टिकल वे में नेक्स्ट की तरफ। ये जो गिलास है इसमें पानी है क्या? नहीं है। इसमें पानी है? नहीं है। इसमें पानी डाल देते हैं, इतना पानी डाल देते हैं, ठीक है। क्या इससे मेरे को बहुत तेज प्यास लग रही है, I am feeling thirst suppose, तो क्या इस पानी से मेरी प्यास बुझ जाएगी? क्या प्यास तो नहीं बुझेगी लेकिन मेरा काम चल जाएगा, काम चल जाएगा। प्यास तो नहीं बुझेगी लेकिन मेरा काम चल जाएगा। बहुत तेज प्यास लग रही, बहुत तेज बोला है मैं, I am feeling very you कैसे कीन थर्स्ट, आई पार्चिंग, मेरा तो गला ही सूख रहा है। अब गला सूख रहा है, कम से कम आधा बोतल पानी चाहिए कम से कम, लेकिन नहीं है, कहीं किसी आपके पास पानी नहीं है, इतना सा पानी है, लेकिन ठीक है गला थोड़ा बहुत सूख चल जाएगा, काम पीछे जाके पी लेंगे, ठीक है पी लिया इसको। अब अब बहुत तेज प्यास लग रही है, अब बहुत तेज प्यास लग रही है, क्या इस पानी से मेरी प्यास बुझ जाएगी? लेकिन ग्लास खाली भी नहीं है ना, ग्लास खाली भी नहीं है ना, तो आगे यहाँ पर ग्रामर। अभी जो मैंने पानी था वो था इसमें अ लिटिल वाटर, काम चल गया, प्यास तो नहीं बुझेगी लेकिन काम चल गया। ये है आपका लिटिल वाटर न के बराबर।
लेकिन खाली थोड़ी है, न के बराबर, लेकिन खाली भी नहीं है, न के बराबर, न के बराबर है, दिख भी रहा है, पिएंगे तो ज्यादा ज्यादा जीभ गीली होगी और ज्यादा इतना एरिया गीला होगा, फायदा कुछ भी नहीं होगा, फायदा कुछ भी नहीं होगा, लेकिन खाली तो नहीं है ना। तो this is little water, न के बराबर, this is a little water, काम चल जाएगा, प्यास तो है लेकिन काम चल जाएगा। और अब था जो भी डोल दियो, गुरुजी थे डोल दियो पानी ने, <laughs> छो जो भी पानी डोल दियो, तो ये कहाँ चला जाएगा, ये the little water. कहानी खत्म। समझ में आ गई, समझ में आ गई बात। वो जो पानी था, अब ये अ लिटिल है या the little है पता नहीं चल रहा है। अब आप इसको डिफाइन कर सकते हो क्या लिटिल था कि अ लिटिल था। अब ये किसमें बदल गया, the little में। अब ये किसमें बदल गया, the little में। कहानी समझ में आ गई। बस इसी की कहानी है, इसी का भाई है, few a few the few. सीधी सी बात है, आपने एक चीज नोट की होगी, little a little the little. सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण point, little a little the little की जो कहानी है वो क्या कहती है आपसे, ये आपका आएगा अनकाउंटेबल नाउन के लिए। अनकाउंटेबल नाउन का मतलब होता है जिसकी आप गिनती ना कर सको, दूध, दही, पानी, सीमेंट इत्यादि लिटिल के साथ। आज का दूसरा पॉइंट जा रहा है आपका लिटिल। लिटिल का मतलब होगा नगण्य या न के बराबर, लेकिन खाली नहीं है, नगण्य या न के बराबर, नगण्य या न के बराबर पहला पॉइंट, नगण्य या न के बराबर पहला पॉइंट कहता है। और इन सब का यूज, जो अब तीन पॉइंट तीन भाई हैं, नगण्य या न के बराबर। दूसरा पॉइंट कहता है अ लिटिल, थोड़ा सा, थोड़ा सा, यानी पॉजिटिव है, काम चल जाएगा, बहुत कुछ नहीं है, थोड़ा सा, थोड़ा सा, कुछ भी पानी हो सकता है, सीमेंट हो सकती है, दूध हो सकता है, दही हो सकता है। और थर्ड का मतलब हमेशा नुकसान होने के बाद डोल दिया, फैला दिया, जो भी है, the little. Maths की तरह है इंग्लिश, लोग इसको रटते हैं, रटके जो कुछ थोड़ा सा, जो कुछ थोड़ा सा। और एक चीज और, इन ये तीनों भाई एक रूम में रहते हैं, वो चार भाई एक रूम में रहते हैं, इसके पड़ोस में गए, तीन भाई मिले, लिटिल है लिटिल the little. ये आपसे क्या कहते हैं, इनका प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के लिए होगा। अनकाउंटेबल का मतलब जिसकी आप गिनती ना कर सको, इनका प्रयोग अनकाउंटेबल नाउन के लिए होगा। दूध, दही, पानी, सीमेंट, समय, किसी की उम्मीद, खत्म कहानी। बच्चा रो रहा था दूध के लिए, क्या लिख दो, चाइल्ड लिख दो। The child was weeping, बच्चा रो रहा था। क्यों रो रहा था? बच्चा रो रहा था दूध के लिए, because there was there was little milk, न के बराबर दूध था बोतल में, होता तो उसका काम चल जाता, तो नहीं रोता तो नहीं कम से कम। लिटिल मिल्क इन बोतल, दूध के लिए, दही के लिए, पानी के लिए लिटिल मिल्क आएगा, थोड़ा सा, अ लिटिल काम चल जाएगा, ज्यादा तो नहीं है लेकिन काम चल जाएगा। He is eating, ज्यादा तो नहीं है, देने जैसा तो नहीं है। He is eating, कौन सी चपातीज बताई थी मैंने? Rancid, rancid chapatis, chapatis with a little curd, with a little curd, काम चल जाएगा भाई। आप जो है मेरे को भी दही दे दे, बोले तेरे इतना काम, मेरी आखिरी रोटी बिना दही के खाऊंगा मैं, लेकिन लगा लेंगे, काम चल जाएगा। विथ ए लिटिल कर्ड, थोड़ा सा, और the little का मतलब तो नुकसान हो गया। The little milk, बहुत थोड़ा सा, तो द ये ऊपर वाला था कि नीचे वाला था ये पता नहीं चल रहा है। The little milk was licked up, licked up का मतलब है चट कर जाना, बिल्ली के द्वारा, जीभ के द्वारा लिकअप होता है और वैसे डेमोलिश होता है, हम डेमोलिश करते हैं वो लिकअप करती है। Licked up by a corpulent cat, एक बार होता है ना आपकी अपनी रसोई में कॉर्पुलेंट कैट, मोटी बिल्ली, मोटी बिल्ली कॉर्पुलेंट, लिकअप का मतलब चट करना। इसी के फ्रेज ठोक दो। जानवरों के जब घाव हो जाते हैं तो वो कौन सी दवाई लेने जाते हैं? जानवरों के जब घाव हो जाते हैं तो दवाई लेने नहीं जाते। This is the major problem. Lick up wounds, lick up wounds, lick up wounds का मतलब होता है किसी के घावों पर मरहम लगाना, किसी के घावों पर मरहम लगाना, लिक अप वुंड्स। क्योंकि जानवरों की सलीब में एक केमिकल होता है, हमारी भी सलीब में एक केमिकल होता है, ऐसी बात नहीं, वो पावरफुल होती है। जो हमारी सलीब होती है उसे लिक अप वुंड्स कहते हैं। ये जो सलीब होती है, लार होती है, इसमें जबरदस्त केमिकल होते हैं। तो वो तो बेचारे कौन से डॉक्टर के पास जाएंगे, कौन से एम एस के पास जाएंगे, भाई ये करें, वो क्या करते हैं, लिकअप ही करते हैं। तो लिकअप वुंड्स का मतलब होता है किसी के घाव पर मरहम लगाना। चलिए फ्रेश सेक्शन बनाई।
किसी के घाव पर मरहम लगाना। आपकी कहानी चल रही है लिटिल लिटिल the little के पास। एक एग्जांपल और देता हूं सुबह सुबह, क्योंकि एग्जांपल को समझना जरूरी है। सुबह सुबह बाथरूम में गए, वहां पर पानी नहीं आ रहा, पानी की शॉर्टेज है, स्कार्सिटी ऑफ वाटर है। आपकी बाल्टी में चार गिलास पानी आए, क्या आप नहा सकते हैं? Can you take a bath? Not at all. कैसा पानी है? लिटिल वाटर है तो सही, चार है, चार में यदि जो है चेहरा तो धो सकता है, लिटिल वाटर है। आप सुबह सुबह बाथरूम में गए, लेकिन पानी की शॉर्टेज है, स्कार्सिटी ऑफ वाटर है पूरे जयपुर में, नहीं आया पानी तो नहीं आया, लिटिल वाटर। बाई चांस टपकते हुए, ट्रिकलिंग करते हुए, थोड़ा ज्यादा करते हुए लगभग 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 आधी बाल्टी भर गई, चल जाएगा काम। बहुत अच्छी बात तो नहीं होगी कि हम जैसे रूटीन में दो बाल्टी से नहाते हैं वैसा तो नहीं होगा, लेकिन इंस्टीट्यूट लायक आने तो हो जाएंगे। तो ये दो किए इंस्टीट्यूट लाने आने लायक तो हो जाएंगे। क्या हो गया? A little water है, लिटिल वाटर, लिटिल बदल गया है लिटिल में, टपकते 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 काम चल गया। अच्छा पानी नहीं है, उतना पानी नहीं जितना रोज हम वेस्टेज करते हैं, काम चल जाएगा, लिटिल वाटर। किसी को क्या सूझी पता नहीं, घर में एक छोटा बच्चा था, पैंतीस था, नोटी था, एपिश था, वो भी ढोल गया, इसमें बदल गया लिटिल वाटर। पानी कौन ढोलियो क्यों रमेश? The little water. नींद नहीं आनी चाहिए, सुबह से चौक चाय कॉफी पिया करो, लिटिल लिटिल the little, कहानी खत्म। और सुबह का ये एग्जाम्पल, लास्ट एग्जाम्पल इसका, यदि हमारे घर में चीनी खत्म हो गई, सपोज सुबह का टाइम में दुकान बंद है, पड़ोसी के पास गए, पड़ोसी ने कटोरी में से नीचे से बीस तीस दाने दे दिए, चाय बन जाएगी क्या? बोले तेरे घर में फोड़ ले, क्या करूं इसका? लिटिल शुगर, लिटिल शुगर, इतनी चीनी उनके भी दी थी, इतनी चीनी दे दी कि उतना मीठा तो नहीं हुआ चाय में, लेकिन हमारा काम चल जाएगा। रोज पीते हैं थोड़ी सी ज्यादा मीठे वाली, लेकिन आज अब इंस्टीट्यूट आना है, सुबह दुकान भी बंद है, तो थोड़ा सा थोड़ा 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 कम मीठे वाली चाय पी ली, किसमें हो गया? Little sugar. आ रहे थे बहुत मस्ती में, पता नहीं क्या सोच रहे थे, ठोकर लगी, हम भी नीचे चीनी भी नीचे, किसमें बदल गई? डाले। बस ये कहानी है। कौन सी ग्रामर, कौन सी किताब, कौन सा बुक प्रैक्टिकल वे में दिन रात यूज करते हैं। घर में कहती है यार मम्मा चाय वो बना दाल, मम्मी ने डब्बा देखा बेटा नहीं बनेगी, सिर्फ डब्बे में इतने लास्ट लेयर है, किसी का भी काम नहीं होगा। हाँ इतनी लेयर है कि रोज अपन बड़ी कटोरी लेते हैं, आज छोटी कटोरी ले लेंगे, लेकिन बढ़ जाएगी सब में। होता ही ना घर बार की अपनी जिंदगी, ऐसा होता है, रोज होता है, डेली होता है, डेली का पार्ट ऐसा नहीं होता है। वो हो गया आपका अ लिटिल। लेकिन मम्मी क्या है, उसको धोने के लिए रखी थी और नल चालू कर दिया, वो बह, वो भी बह गई, पानी भी सारी बह गई। वापस आके देखा तो मम्मी क्या बोलेगी? The little. Mummy ने पहली बार बोला लिटिल राइस है, दूसरे में बोला अ लिटिल राइस है, चल जाएगा काम, और तीसरी बार रसोई से आके बोला the little rice, wastage हो गया और इसके बारे में मैं कुछ नहीं कर सकती। क्लियर? लिटिल है लिटिल the little की कहानी क्लियर, ईच एवरी की कहानी क्लियर। आज के नए गांव में हमने प्रवेश किया, नए गांव में हमारा welcome किया चार लोगों ने। पहले का डेफिनेशन को छोड़ दो, वो इतना मतलब की नहीं है। पहले है ईच एवरी आइदर नाइदर। कहानी क्लियर? चार लोग आपसे क्या चाहते हैं? चार लोग आपको परेशान करेंगे। वर्ब में प्लूरल वर्ब नहीं आएगी, <clears throat> दिया नहीं आएगा और हमेशा सिंगुलर वर्ब आएगी। प्रोनाउन his आता है, हर आ सकता है। नाउन ऑफ आ गया तो इन दोनों के साथ प्लूरल नाउन, ऑफ नहीं आया तो सिंगुलर नाउन। आइदर और नाइदर के साथ हमेशा ऑफ आएगा और नाउन कैसी आएगी? प्लूरल आएगी। वर्ब और प्रोनाउन की कहानी चारों की एक जैसी। क्लियर? दूसरा जो उस घर में मिला, उस गांव में जो दूसरा घर था, सेकंड घर था, उसमें कौन मिला? लिटिल, अ लिटिल और the little. ये तीन लोग मिले दूसरे गांव के, इस गांव के दूसरे घर में तीन लोग मिले, तीन लोग मिले। अब देखो इस पेन में इतनी सी भी शाही है ना, एक वर्ड भी लिखे लेकिन खाली भी नहीं है ना, लकीटें तो कर रहा है ना, लिटिल इंक। ठीक है, इस पेन में इतनी सी शाही है कि आज का चैप्टर शायद पूरा हो जाए, हो सकता है दो वर्ड में ना लिख पाऊं। अ लिटिल इंक, मैंने पता नहीं क्या सूझी, मैं लकीटें कर रहा हूं बैठे बैठे, ये क्या हो गया, वेस्टेज कर दूंगा पूरी शाही को। The clear, एकदम एकदम क्लियर। आज के गांव को प्रवेश किया जिसका नाम है एडजेक्टिव, जिसके पहले घर में गए और लोग खोला तो चार मेहमान मिले। ईच एवरी आइदर नाइदर, इनकी ग्रामर पावर को डिस्कस करते हैं। भाई साहब क्या काम है तुम्हारा ग्रामर को जरा सा बता दो, हम सर्वे कर रहे हैं। ईच एवरी आइदर और नाइदर कहते हैं हम चारों की प्लूरल वर्ब से कट्टर दुश्मनी है, हम चारों की दियर से कट्टर दुश्मनी है। हम जो है क्या हमेशा क्या लेंगे, दोस्ती किससे है? सिंगुलर वर्ब से। प्रोनाउन his आता है, हर आ सकता है। कहानी एक खत्म। दूसरी कहानी नाउन से क्या लेना देना तुम्हारा। ईच एवरी कहता है, थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंट हमारा पॉइंट ऑफ व्यू है। ईच एवरी ऑफ को यूज करते हैं तो प्लूरल नाउन, और नहीं करते हैं तो ये कहते हैं आइदर और नाइदर के साथ हमेशा ऑफ आएगा, ऑफ आएगा, ऑफ आएगा, ऑफ आएगा, और वह उसके बाद या तो टू या देम, या तो टू या देम। बाकी कहानी चारों की एक जैसी। तो एडजेक्टिव जो गांव था उसके पहले घर में प्रवेश किया, चार लोगों से मिले और अब वापस आए इसके पड़ोस वाले घर में। वहां पर हमको मिला लिटिल, अ लिटिल और the little. अपने मोबाइल की बैटरी देख लो, मोबाइल की बैटरी है चार परसेंट। नहीं सर क्लास नहीं हो सकती, वो तो अभी अभी चली जाएगी। लिटिल चार्ज है दस बारह परसेंट है, हो जाएगा काम, बातचीत हो जाएगी। हो सकता है लास्ट का कोई सेंटेंस वो ना सुन पाए, हम ना सुन पाए और वो ऑफ हो जाए। अ लिटिल चार्ज, उससे भी गेम खेल लिया। वो जो था दस परसेंट, बारह परसेंट, दो परसेंट, आठ परसेंट, उसको भी बैठे बैठे गेम खेल लिया। खेलते ना के बाद इसमें बदल गया the little bill. Clear एकदम? चलिए कौन सा पेपर है इन ब्रीफ डिस्कस करते हैं और कहानी को खत्म करें। आज पेपर आज भी नहीं आया, मेरे को कहते हैं रोज लोड हो रहा है। आया था ना, कौन सा पेपर आया है? वो तो कह रहे हैं कल वाला भी लोड था। फटाफट बताओ जी, डिस्कशन करके खत्म करें।
हेलो, देखो कौन सा पेपर है, पेपर कौन सा, दो पेपर है, कल वाला है कि परसों वाला, ये मेरी उससे बाहर है। हेलो, अरे कौन सा पेपर है, कल वाला है क्या? पहला क्वेश्चन बोलो। यस, देखिए कल का पहला क्वेश्चन इन ब्रीफ हम डिस्कस करने जा रहे हैं फटाफट। देखिए इसका पहला क्वेश्चन आपसे क्या कहता है, देखिए आप इसका पहला, I am so fatigue, पहला क्वेश्चन कौन सा है, I am so fatigue. तो देखिए आपका पहला क्वेश्चन आपसे कहता है I am so fatigue I can not swim in an enormous reservoir. मैं इतना ज्यादा थका हुआ हूं कि मैं आपके विशाल तालाब में तैर नहीं सकता हूं। Can not आपका मॉडल था, आपकी एबिलिटी और सामर्थ्य को निगेटिव करते हुए जा रहा है, लेकिन आज हमारा मॉडल से लेना देना नहीं है, हमारा है सो के बाद क्या आएगा, दैट आएगा। Answer number A is the right answer. I am so fatigue that I can not swim in an enormous reservoir. Can not हमारा मॉडल है, सो हमारा कंजक्शन है, दैट को यूज करेगा, A is the right answer. Second पर आइए, not only my father but also my brother expelling me from their florist business. Expel का मतलब होगा निकाल देना, फ्लोरिस्ट बिजनेस का मतलब होगा वैभवशाली व्यापार, समृद्धशाली व्यापार, फ्लोरिस्ट बिजनेस कहलाएगा। कहानी जाती है not only but also के पास। Not only but also आपसे कहते हैं कि हमारे साथ दोनों कर्ता सिंगुलर है तो वर्ब कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। तो यहाँ पर आंसर नंबर डी आएगा, इज आएगा। आर, वर और है बढ़ने की गलती मत करना, क्योंकि not only but also के साथ दोनों कर्ता आपके सिंगुलर हैं। और वाक्य का शुरुआत कर रहे हैं, No sooner had you slapped him, जैसे तुमने उसके थप्पड़ मारा, he pelted a stone at you, उसने तुम पर एक पत्थर मार दिया। पत्थर हमेशा पेल्ट होगा। स्टोन से फ्रेज याद करो, स्टोन थ्रो डिस्टेंस का मतलब है बहुत ही पास में। पेल्ट स्टोन होगा, स्टोन हमेशा पेल्ट होगा। कहानी घुमा दो नो सूनर पर, नो सूनर के साथ क्या आएगा, then आएगा। और जिस वाक्य में आप अपना टेंस लिख रहे हो उसकी हेल्पिंग वर्ब पहले आती है, तो हेड पहले आ गया ना, क्लियर। एक एक चीज को दिमाग में रोटेशन चलना चाहिए, बहुत आपका स्काई रोटेटिंग स्पीड से दिमाग रोटेट करना चाहिए बहुत शार्प तरीके से। Hardly does he provide two square meal a day to the poor, वो बड़ी मुश्किल से गरीबों को दो वक्त की रोटी देता है।
वो बड़ी मुश्किल से गरीबों को दो वक्त की रोटी देता है। His father scold him, जब उसके पापा उसे डांटते हैं। समझ लिया, बैकग्राउंड जाओ, हार्डली के पास जाओ। हार्डली आपको क्या देगा? वहन देगा। हार्डली के साथ वहन आएगा हमारी N S S. Hardly, never, scarcely, seldom, वही रूल फॉलो करते हैं जो नो सुनर ने किया था, इसलिए यहाँ पर आपका कंजक्शन when आएगा, उसके साथ कंजक्शन then आ रहा है। उल्टा question, no sooner grab his field than his son attacked me with a spear. Attack के साथ प्रपोजिशन नहीं आता, स्पीयर का मतलब भाला, इंस्ट्रूमेंट से पहले प्रपोजिशन विथ आएगा। ये कहानी। ग्रैब का मतलब हथियार लेना, ग्रैब का मतलब हड़प लेना। तो no sooner grab his field, जैसे उसने उसका खेत हड़पा, then he his son attacked, उसने उस पर आक्रमण कर दिया, विथ ए स्पीयर, एक भाले से। यहां पर नो सुनर कंजक्शन नहीं जाता आपसे, कंजक्शन तो उसे प्रोवाइड कर रखा है। ये कहता है सेंटेंस बनाओ, I had करोगे, हैड I करोगे, I will have करोगे, I have करोगे, क्या आंसर करोगे और क्यों करोगे? क्यों? क्योंकि आपको नो सुनर के साथ इन्वर्जन का यूज करना है। हमको इन्वर्जन नहीं समझ में आया कि क्या कहानी है, तो आपको वर्ब को पहले रखना है, सब्जेक्ट को बाद में रखना है। तो आंसर नंबर बी। क्वेश्चन को बहुत डायना पेपर को बहुत डायनामिक तरीके से तोड़ना चाहिए, इससे ब्रेन बहुत डेवलप होता है। I plucked neither a bloomy rose nor a wilted marigold in sappy garden. मैंने ना तो एक खिलता गुलाब तोड़ा, ना ही मैंने मुरझाया हुआ गेंदे का फूल तोड़ा। मैरीगोल्ड गेंदा, विल्टेड यानी मुरझाया हुआ। हेड I, क्या कन्वर्जन चल रहा है ना, तो हेड I आएगा ना। I plucked neither a bloomy, bloomy का अपोजिट विल्टेड हो गया। एक ही क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन आ रहे हैं, अपोजिट, सिनोनिम, ये वो ढिमकाना। सैपी गार्डन हरा भरा बाग। तो आइए, प्लग्ड नाइदर नोर आ रहा है तो क्या